नमस्कार साथियों, Easy Easy Life YouTube channel पर मैं निशा आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक बहुत अच्छा सेशन जिसमें हम करने वाले हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जो आरपीएससी कंडक्टेड एग्जाम्स में पूछे गए हैं, चाहे वो सेकंड ग्रेड हो, थर्ड ग्रेड के एग्ज़ाम हो और उसके साथ साथ सी टेट के जो लेवल वन और लेवल टू दोनों में ही इक्वली पूछे गए हैं क्वेश्चंस, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपकी लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, उनको हम आज पढ़ने वाले हैं। ये बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, आप यकीन मानिए कि REET में इनसे रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जाएँगे। अगर हमने बहुत अच्छे से अपने मैटर को कर, पढ़ा है तो हम इन क्वेश्चंस को अच्छे से कर पाएँगे। तो अपने तैयारी को बेहतरीन बनाते हैं और आइए शुरू करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के। One of the major weakness of grammar translation method is that, grammar translation method की जो सबसे मेजर वीकनेस है वो क्या है कि इसमें प्रोवाइड किया जाता है practically no chance for drill in reading and writing skill. Reading और राइटिंग स्किल पर इसमें कोई चांस उपलब्ध नहीं करवाए जाते हैं। It provides practically no chance for drill in the oral oral skill. Oral oral skill पर भी ये कोई फोकस नहीं देता है या चांस नहीं देता है ड्रिल करने के लिए, प्रैक्टिस के लिए। It provides practically no chance for drill in the graphic skill. Grammar translation method में ग्राफिक स्किल पर कोई फोकस नहीं दिया जाता है या ज़्यादा इसमें स्ट्रेस नहीं दिया जाता है। It provides no chance to learn grammar. Grammar translation method है, ग्रामर को ही पढ़ाना है ट्रांसलेशन के मेथड से, तो ये तो हो ही नहीं सकता है। तो यहाँ पर क्या आ जाता है, ग्राफिक स्किल के ऊपर ज़्यादा इसमें फोकस नहीं किया जाता है। Which of the following is not true about the direct method. Direct method के बारे में क्या चीज़ सही नहीं है, not true. Emphasis on the oral language, oral language पर तो बहुत प्रभाव दिया जाता है, जोर दिया जाता है। इंटेंसिव स्पीच प्रैक्टिस, यहाँ पर इंटेंसिव स्पीच प्रैक्टिस करवाई जाती है, लाउड प्रैक्टिस करवाई जाती है। Extensive use of the new language, यहाँ पर इस न्यू लैंग्वेज जो भी हम लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश को जब प्रोड्यूस करते हैं बच्चों के सामने नई लैंग्वेज के तौर पर, तो हम उसका एक्सटेंसिव यूज़ ही करते हैं ताकि बच्चे उससे फैमिलैरिटी गेन करें। ग्रामर रिसाइटेशन, देखिए यहाँ पर ग्रामर रिसाइटेशन नहीं करवाया जाता है, ठीक है, रट्टा मरवाया नहीं जाता है, ग्रामर को बार बार रिसाइट नहीं करवाया जाता है। तो यहाँ पर जो लेक्चर है वो ओरल लैंग्वेज पे प्रभाव देता है, एम्फेसिस देता है, स्पीच प्रैक्टिस करवाई जाती है, extensive use of new vocabulary वो बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाई जाती है, लेकिन ग्रामर को रटाया नहीं जाता है, ग्रामर को ज़्यादा इतना फोकस नहीं किया जाता है। फिर the principal feature of direct method is the, next question हम जो देख रहे हैं principal feature of direct method वो क्या है, use of the native language as a means of instruction, use of target language as a means of instruction, use of foreign language as a means of instruction और minimum use of target language. यहाँ पर डायरेक्ट मेथड का जो प्रिंसिपल फीचर क्या है? पहली चीज़ तो आप ये ध्यान रखिए कि जो हमने लैंग्वेज लेनी है या जो लैंग्वेज हम पढ़ाने वाले हैं वो हमारी टारगेट लैंग्वेज है। तो टारगेट वर्ड्स अगर आप जब जब समझेंगे तो आप इसका आंसर तुरंत ही समझ जाएँगे कि use of target language as a means of instruction. यहाँ पर हमारा जो टारगेट लैंग्वेज है वो मीन्स ऑफ इंस्ट्रक्शन है, बच्चों को इंस्ट्रक्ट करना है, हमने निर्देश देने हैं। तो इसका आंसर क्या है? Target language as a means of instruction. यहाँ पर नेटिव लैंग्वेज हमने मदर टंग को या नेटिव लैंग्वेज को यूज़ नहीं किया है। हम इसे फॉरेन लैंग्वेज जो पढ़ाने वाले हैं वो मीन्स ऑफ इंस्ट्रक्शन के तौर पर भी नहीं कि हम विदेशी भाषा पढ़ा रहे हैं। Minimum use of the target language language direct method में मिनिमम यूज़ तो हो ही नहीं सकता है टारगेट लैंग्वेज का, तो target language as a means of instruction हम बच्चों को प्रोवाइड करवाते हैं। The main shortcoming of the direct method is that. अब इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए और इसमें देखिए main shortcoming of the direct method पूछी जा रही है। इनके आंसर सबके साथ ही दिए हुए हैं, लेकिन फिर भी हम इसको पढ़ना ज़रूरी है ताकि हम इसको गो थ्रू हों और हमारे कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएं। The main shortcoming of the direct method is that, is that it lays emphasis on fluency, कि या ये सिर्फ फ्लुएंसी पर प्रभाव देता है, जोर देता है। The learner is over exposed to the complexities of the target language. Learner जो है वो ओवर एक्सपोज्ड हो जाता है टारगेट लैंग्वेज की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को देखकर। It provide ample opportunities to the learner to listen to spoken language. यहाँ पर बच्चों को स्पोकन लैंग्वेज के थ्रू स्पोकन लैंग्वेज के थ्रू हमें लर्नर को सीखने को, सुनने को बहुत कुछ मिलता है, अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। It does not provide ample opportunities to the student to listen to spoken language. या फिर बिल्कुल इसका उल्टा कि इसमें बच्चों को स्पोकन लैंग्वेज को सुनने का मौका, उसकी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल नहीं होती हैं। तो इसका आंसर ये है जो आरपीएससी ने माना है, वो क्या है? The learner is over exposed to the complexities of the target language, कि जो टारगेट लैंग्वेज बच्चों को करवाई जा रही है उसके अंदर उसको जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ का फेस को फेस करना पड़ रहा है बच्चे को, स्टूडेंट को जो फेस करनी पड़ रही है कॉम्प्लेक्सिटीज़, कठिनताओं को, उससे वो ओवर एक्सपोज हो जाता है, उससे वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट भी होने लग जाता है कि इतना शुरू शुरू में उसको सीखना बहुत मुश्किल होता है। वोकेबलरी नई न्यू होती है, वोकैब न्यू हो जाती है, रूल्स होते हैं, आ, कई बार उसको समझ में आने में टाइम लगता है। तो ये उसकी मेन शॉर्ट कमिंग है कि यहाँ पे ओवर एक्सपोज हो जाता है लर्नर टारगेट लैंग्वेज की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को देखते हुए। Which is not the criteria for the selection of structure? Usefulness, productivity, simplicity and teachability, familiarity, trap. तो यहाँ पे सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या नहीं है, तो ये प्रोडक्टिविटी नहीं है। The structural approach emphasizes that. Structural approach क्या है, एम्फेसाइज करती है, किसके ऊपर करती है?
The essential structure and vocabulary be selected for teaching practices. The structural approach emphasizes that the essential structure and vocabulary be selected for teaching practice. कि टीचिंग प्रैक्टिस करने के लिए एसेंशियल स्ट्रक्चर्स और वोकेबलरी को सिलेक्ट करना चाहिए। Only vocabulary item be sequenced, only the phonemic item be sequenced, only the difficult item नहीं। केवल हमें यहाँ पे वोकैब की आइटम्स को नहीं लेना है, कोई फोनेटिक, फोनेमिक आइटम्स को नहीं लेना है, ओनली डिफिकल्ट, डिफिकल्ट आइटम्स को नहीं लेना है, बल्कि हमें एसेंशियल स्ट्रक्चर एंड वोकेबलरीज जो है टीचिंग प्रैक्टिस के लिए वो सेलेक्ट करनी चाहिए। ये स्ट्रक्चरल अप्रोच का मेन एम्फेसिस होता है। Which of the following is not true about the audiolingual method? Audiolingual method के बारे में क्या चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, क्या चीज़ सत्य नहीं है? Attends to structure and form more than grammar, की ये ग्रामर से ज़्यादा स्ट्रक्चर एंड फॉर्म पे ध्यान देता है। Demands memorization of structure based dialogues, language items are contextualized, language learning is learning structure sound of और वर्ड्स। तो देखिए इसका आंसर क्या आ जाता है, इसका आंसर आता है लैंग्वेज आइटम्स आर कॉन्टेक्चुअलाइज्ड, संदर्भ के अनुसार लैंग्वेज आइटम्स को लिया जाता है। फिर है the desired goal in audiolingual method is, the desired goal in audiolingual method is communicative competence, both linguistic and communicative competence, linguistic competence and paralinguistic competence. The desired goal, audiolingual method का डिजायर्ड गोल क्या होता है? ऑडियोलिंगुअल मेथड में जो डिजायर्ड गोल है वो हमारा हो जाता है both linguistic and communicative competence. इसमें भाषाई और संप्रेषणात्मक क्षमताओं को, कॉम्पिटेंस को लिया जाता है, ठीक है। डिजायर ऑडियो लिंगुअल मेथड में आपको भाषाई तौर भी लेना है, संप्रेषण के आधार पर जो कॉम्पिटेंस है उन तीन दोनों चीज़ों को ही लेना है, ठीक है। The audiolingual method forbids the use of, यहाँ पर मना किया जाता है, नकारा जाता है, ऑडियो लिंगुअल मेथड नकारता है किसके उपयोग को? The students native language, the target language, drilling या फिर नेटिव स्पीकर लाइक प्रोनाउंसिएशन। तो यहाँ पर ये किसको करता है? द स्टूडेंट्स नेटिव लैंग्वेज। यहाँ पर ये स्टूडेंट की नेटिव लैंग्वेज को के यूज़ को नकारता है कि यहाँ पर आप ऑडियो लिंगुअल मेथड में यहाँ पर स्टूडेंट के नेटिव लैंग्वेज की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। टारगेट लैंग्वेज जो भी पढ़ाई जा रही है उसमें आ, सारी चीज़ों को ही ले लिया जाता है। ऑडियो लिंगुअल मेथड है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर मैप शो कर सकते हो, आ, कोई भी तरह के प्रोजेक्ट्स जो आप यूज़ कर रहे हो, जो आइटम्स यूज़ कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग आप आराम से उसको करवा सकते हो। तो यहाँ पर स्टूडेंट के नेटिव लैंग्वेज की यहाँ पर ज़रूरत कम पड़ती है।
फिर है what is not true about the communicative language teaching. Communicative language teaching के अकॉर्डिंग क्या चीज़ सही नहीं है, क्या चीज़ सत्य नहीं है। तो अब देखिए इसको, there is no authoritative universally accepted model of communicative language skill, कि कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग के लिए कोई भी एक अथॉरिटेटिव यूनिवर्सली कोई मॉडल एक्सेप्ट नहीं किया गया है। It is an integration of grammatical and functional teaching, है ना, कि ये ग्रामेटिकल एंड फंक्शनल टीचिंग का एक इंटीग्रेशन है, एक समन्वय है। The goal of communicative language teaching is to develop linguistic competence competence. यहाँ पर इसका जो गोल है कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग का वो क्या डेवलप करना है, लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस को डेवलप करना है। और ये क्या कहता है, communicative competence includes both grammatical and socio linguistic competence, कि कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस जो है वो दोनों तरीके की चीज़ों को शामिल करता है, चाहे वो ग्रामेटिकल हो और सोशियो लिंग्विस्टिक हो। सामाजिक तौर पर जो भाषाई कॉम्पिटेंस है उसको भी लेता है। तो नहीं, यहाँ पर कॉम्पिटेट कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग का जो मेन गोल है वो क्या है, लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस को डेवलप करना है, ठीक है। कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग का जो गोल है वो क्या है, डेवलप करना है लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस को। फिर है the communicative competence was coined by, ये किसने ज़्यादा इसको यूज़ किया है या इसको फेमस किया है, कॉइंड यानी सबसे ज़्यादा जो अपनाया है वो किसने अपनाया है कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस वर्ड को, ये है विडोवसन। ये जो विडोसन है इन्होंने इसको बहुत ज़्यादा फेमस किया है, इसका बहुत ज़्यादा इन्होंने प्रयोग किया है अपने थ्योरी में। इन कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग, देखिए ये कंटिन्यू आप देख पा रहे हैं कि वेरियस एग्जामिनेशंस में इन क्वेश्चंस को पूछा गया है। In communicative language teaching meaning is insignificant, meaning is paramount, function and forms are paramount, form is paramount. यहाँ पर इनको बताया गया है कि कौन चीज़ें ज़्यादा जो है वो हावी होती हैं या बहुत ज़्यादा प्रभावशाली होती हैं। तो कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग में यहाँ पर जो फंक्शन है, जो फॉर्म है वो पैरामाउंट हो जाती है। यहाँ पर हमें वो बच्चों को करवाना, अच्छे से करवाना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये फंक्शन है जो स्ट्रक्चर जो हमें दिए जाते हैं, जो कंटेंट हम पढ़ाते हैं, उसको फंक्शन एंड फॉर्म दोनों को ही इसमें ध्यान में रखा जाता है। The teaching of composition is related to, the teaching of composition is related to, ये है listening skill, speaking skill, reading and writing. Composition जब हम कंपोज करते हैं, यानी जैसे हमें कहा जाता है कि आप लेटर लिखो, या अगर आपसे कहा जाता है कि आप कोई पैराग्राफ लिखो, पैराग्राफ राइट, कंपोजिशन का मतलब है टू कंपोज, आपको कुछ कंपोज करना है, चाहे वो कोई लेटर है, ईमेल है, कोई पैराग्राफ है, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है वो राइटिंग स्किल के अंडर में आती हैं। The teaching of prose emphasizes, अब प्रोज किस चीज़ पे एम्फेसाइज करता है, silent reading, reading loudly, reading aloud, reading at intervals.
प्रोज क्या कहता है कि रीडिंग एट इंटरवल्स, छोटे-छोटे अंतराल पे हमें इन चीज़ों को पढ़ना चाहिए। साइलेंट रीडिंग तो बिल्कुल भी नहीं कही जाती है, है ना। रीडिंग लाउडली ये भी नहीं कहा जाता है। रीडिंग अलाउड बहुत ज़ोर ज़ोर से बोलना, एक साथ बोलना, ऐसा भी नहीं है। रीडिंग एट इंटरवल्स, आपको ध्यान होना चाहिए जब भी हम प्रोज का कंटेंट पढ़ते हैं, चाहे वो हम स्टोरी पढ़ते हैं, उसको एक सांस में नहीं पढ़ना है, हमें उसके मीनिंग को भी साथ में लेकर चलना है कि हम उससे कुछ समझ पा रहे हैं नहीं। टीचर जो होता है वो क्या करता है, मॉडल रीडिंग करता है, तो वो धीरे-धीरे इंटरवल्स के साथ-साथ किसी चीज़ को, किसी कहानी को नरेट करता है। अगर कोई टीचर क्लास में पढ़ा रहा है तो वो कहानी के को जब नरेट करता है, कोई प्रोज कंटेंट को नरेट करता है, तो वो पूरे इंटरवल्स भी बीच-बीच में लेता है ताकि वो देखे कि स्टूडेंट्स उस चीज़ को समझ पा रहे हैं या नहीं, स्टूडेंट का पूरा जो कंसिडरेशन है वो उस चीज़ की तरफ आ रहा है, आ रहा है या नहीं, है ना। फिर एक ग्रामर शुड बी टॉट, ये क्वेश्चन भी आप देख पा रहे हैं लगातार एग्जाम्स में पूछे गए हैं। Grammar should be taught as a means to achieve good command of listening, speaking, reading and writing skill. Grammar क्या शुड बी टॉट, ग्रामर कैसे सिखाई जानी चाहिए? As a means to achieve command of listening, speaking, reading and writing skill. As an end in itself, as a means to achieve good command of only speaking and reading skill. कि यहाँ पर सिर्फ हमें स्पीकिंग और रीडिंग स्किल पे देना है, तो ग्रामर ऐसा तो नहीं है कि स्पीकिंग और रीडिंग स्किल पे देता है। As an end in itself, itself में भी एंड भी नहीं देता है। As a means to achieve good command of listening, speaking, reading and writing skill, है ना, इस पे भी नहीं है क्योंकि ग्रामर में एल एस आर डब्ल्यू चारों स्किल्स पे फोकस नहीं होता है। इंटेंसिव रीडिंग प्रैक्टिस, तो ग्रामर किस हिसाब से हमें पढ़ाई जानी चाहिए, ये हमें पढ़ानी चाहिए इंटेंसिव रीडिंग प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग, यानी कि ठीक है। फिर एक grammar translation method pays little attention to, grammar translation method जो है वो बहुत कम अटेंशन किसको देता है, तो यहाँ पर ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड जो है वो ट्रांसलेशन पे ग्रामर पे मैथ फोकस देता है, अटेंशन देता है, ट्रांसलेशन पे भी देता है, मदर टंग पे भी देता है, लेकिन प्रोनाउंसिएशन स्किल्स पर, ड्रिल्स पर बहुत कम फोकस दिया जाता है। Little attention to pronunciation. The grammar translation method puts a tremendous strain on. Grammar translation method जो है वो ट्रिमेंडस, अद्भुत अपना जो, जो प्रभाव दिखाता है वो किस किस चीज़ के ऊपर है, teachers memory, parents memory, students memory, creative imagination. ऐसा नहीं है यहाँ पर मेन जीटीएम किसके लिए यूज़ कर रहे हैं, हम स्टूडेंट के ऊपर यूज़ कर रहे हैं। जितना ज़्यादा बच्चों को अच्छे से करवाया जाता है, मेथड को यूज़ करते हुए कंटेंट पढ़ाया जाता है, बच्चों की मेमोरी उतनी ही अच्छी होती जाती है। और ट्रिमेंडस अटेंशन जो है वो यहाँ पर स्ट्रेन जो है वो बच्चों की मेमोरीज को इंक्रीज करने के लिए किया जाता है।
अब आप देखिए, in the grammar translation method the language most used in the class is. Grammar translation method में जो लैंग्वेज मोस्टली जो यूज़ की जाती है क्लास में वो कौन सी की जाती है? इंग्लिश है, मदर टंग है, फॉरेन लैंग्वेज है, ट्राइबल लैंग्वेज है। तो फॉरेन लैंग्वेज तो हम वर्ड यूज़ ही नहीं करना है, हमें टारगेट लैंग्वेज वर्ड यूज़ करना है, या जो पर्टिकुलर हम जो लैंग्वेज लेकर चल रहे हैं इंग्लिश, उसका नाम लिया जाता है। लेकिन हम यहाँ पर किसको ज़्यादा पढ़ाने की, किसका ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो हम मदर टंग का यूज़ करते हैं। बच्चों को जब ग्रामर ट्रांसलेशन पढ़ाया जाता है मेथड की हेल्प लेते हुए कंटेंट को, तब मदर टंग का यूज़ किया जाता है ताकि बच्चे उस नई लैंग्वेज से गो थ्रू हो सके, उससे फैमिलियर हो सके। अब है direct method put puts emphasis on. Direct method जो है वो किसके ऊपर एम्फेसिस देता है ज़्यादा? साउंड्स के ऊपर, translation in Hindi, rules of grammar. देखिए साउंड्स के ऊपर तो है ही नहीं, देता है लेकिन कम है, बहुत कम होता है साउंड्स के ऊपर, क्योंकि हम बच्चों को नेटिव लैंग्वेज में तो सिखा नहीं रहे हैं, डायरेक्ट मेथड में ही सिखा, डायरेक्ट लैंग्वेज में ही सिखा रहे हैं, टारगेट लैंग्वेज में। ग्रामर के ऊपर भी रूल्स का ऐसा कोई नहीं है, ग्रामर के ऊपर तो बहुत कम इसमें एम्फेसिस होता है। ट्रांसलेशन इन हिंदी, ये तो बिल्कुल ही सिरे से नकार दिया जाएगा कि हिंदी में तो ट्रांसलेट करना ही नहीं है जी। तो direct use of English in meaningful situation, यहाँ पर हमें बच्चों को मीनिंगफुल सिचुएशंस के अकॉर्डिंग पढ़ाना है ताकि वो उसे कोरिलेट कर सकें, है ना। Indian learners of English generally suffers from the following tag weaknesses. ये क्वेश्चन भी देखिए सेकेंड ग्रेड टीचर एग्जाम 2011 में पूछा गया है कि इंडियन लर्नर्स की इंग्लिश से रिलेटेड जो मेन वीकनेस है वो क्या है। देखिए ये आता है inability to understand pronunciation, think they know everything, do net chatting, write emails. Weakness क्या है कि सारा कुछ जानते हैं, ये वीकनेस है। Do net chatting, जैसे हम देखते हैं जो बच्चे, आपने भी ऐसा देखा होगा या शुरू शुरू में फील भी किया होगा कि बच्चे जो है वो मैसेज वाली लैंग्वेज जो क-, की पैड वो यूज़ करते हैं व्हाट्सअप पे, इंस्टा पे या फेसबुक पे या किसी भी चीज़ पे, तो उसमें वो हिंदी और इंग्लिश को मिक्सअप करके लैंग्वेज को यूज़ करते हैं, तो वो नहीं होनी चाहिए। राइट ईमेल्स ऐसा भी नहीं है। यहाँ पर बच्चों की जो प्रॉब्लम है इंडियन लर्नर्स की वो है inability to understand pronunciation. Pronunciation accurate नहीं हो पाती है क्योंकि हम ब्रिटिश इंग्लिश को फॉलो करते हैं, एक्सेंट को फॉलो करते हैं, ठीक है। और इंडियन लर्नर्स के साथ क्यों प्रॉब्लम आ जाती है इसको अंडरस्टैंड करने की, क्योंकि हर एरिया में लैंग्वेज की यहाँ पर डाइवर्सिटी है, ठीक है। उसी लैंग्वेज डाइवर्सिटी के कारण कई बच्चे प्रोनाउंसिएशन में इसलिए वीक हो जाते हैं, प्रॉपर नहीं सीख पाते हैं। जैसे अगर आप साउथ इंडिया में देखेंगे तो वहाँ की जो फ्लुएंसी है बहुत शानदार होती है, लेकिन उनमें भी उनका जो लोकल लैंग्वेज है उसका एक्सेंट दिखाई देता है। अगर आप पंजाब में लोगों को इंग्लिश बोलते हुए सुनेंगे तो उनमें भी उनका पंजाबी एक्सेंट पीछे आपको फील होता है। राजस्थानी में भी, किसी भी स्टेट में आप जाकर देखिए, इंडियन पीपल्स के साथ ये प्रॉब्लम ज़रूर आती है कि जब भी वो इंग्लिश को प्रोड्यूस करते हैं, प्रोनाउंस कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो उसमें उनका जो खुद का जो नेटिव लैंग्वेज है उसका जो एक फील है वो उसमें ज़रूर शो होता है। तो ये inability to understand pronunciation correct इसका आंसर है। अब आगे देखिए, कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस इंक्लूड्स, ये इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। ओनली ग्रामेटिकल ग्रामेटिकल नॉलेज नहीं, इसमें ग्रामेटिकल नॉलेज नहीं खाली दिया जाता, बहुत grammatical knowledge and ability to use this knowledge to perform different functions. Only abstract grammatical knowledge नहीं दिया जाता, ओनली लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस कॉम्पिटेंस भी नहीं है। यहाँ पर ग्रामर का नॉलेज तो दिया ही जाता है, उसके साथ साथ बच्चों को ये भी सिखाया जाता है कि कैसे डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस के तौर पर हमने इस लैंग्वेज को यूज़ करना होता है। Teaching comprehension is difficult because the reader is not familiar. Teaching comprehension जो है, कॉम्प्रिहेंशन जो है वो बच्चों को सिखाना डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि रीडर जो है वो फैमिलियर नहीं होता है। With the use of idiomatic phrases in the passage, idiomatic जो फ्रेजेस आती हैं उससे फैमिलियर नहीं होता है। विद द ऑथर, ऑथर से तो फैमिलियर होना पॉसिबल ही नहीं होता। With the age in which the piece is written, हम उस एज से भी जो जिस टाइम पीरियड में वो लिखा गया है, वो जो चीज़ लिखी गई है उससे हम फैमिलियर नहीं होते हैं। With the passage, with the passage भी नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर idiomatic phrases in the passage, क्योंकि कोई राइटर की जो भी कंडीशन होती है लिखने की, बताने की, वो क्या रही है क्या नहीं, उसी के अकॉर्डिंग है, और उसमें जो लैंग्वेज यूज़ की गई है उसको समझना तो किसी बार, कई बार रीडर्स के लिए भी मुश्किल हो जाता है। ठीक है, फिर है the structural approach stresses on the importance of. Structural approach जो है वो स्ट्रेस करती है किसके इंपॉर्टेंस पे करती है, spelling of words, fluency, vocabulary, sentence structure. Structure structural approach है तो यहाँ पर सेंटेंस स्ट्रक्चर ही आंसर इसका हो जाता है। The audio lingual method is based on, audio lingual method जो है वो किसके ऊपर बेस्ड है, grammatical explanation, analysis of content, memorization of dialogues, varying practice. तो यहाँ पर इसका आ जाएगा ऑडियो लिंगुअल मेथड किसके ऊपर बेस्ड होता है, मेमोराइजेशन ऑफ डायलॉग्स, ये इसके ऊपर बेस्ड होता है। Why is testing, uh, why is testing necessary? Testing is necessary to know the achievement level of learners. Testing is necessary for proper utilization of language resources. Testing is necessary to know the competence of the teacher. Testing is necessary to promote the learner. तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाता है टेस्टिंग जो है वो टर्म क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है, यहाँ पर हमने आवश्यक हो जाता है achievement level of learners, learner का अचीवमेंट लेवल क्या रहा है उसके लिए टेस्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है, अब देखिए next question, teaching prose includes. Prose teaching में क्या चीज़ें शामिल होती हैं, प्रोज में क्या शामिल होता है ये हम सब जानते हैं कि रीडिंग स्किल्स यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ठीक है, यहाँ पर जैसे हम लोग रैपिड रीडर जो पढ़ते थे नाइन टेंथ में, हम देखते हैं कि स्टोरी बुक होती है जिसको लाउडली पढ़कर फटाफट पढ़कर कहानियाँ सी होती हैं, पढ़ा पढ़ा दिया जाता है ताकि बच्चे जो है वो अपनी रीडिंग स्किल को इम्प्रूव कर सकें, है ना। Communicative approach to E L T emphasizes on, ठीक है, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो पूछा गया है ये भी सेकंड नेट 2011 का ही है। कम्युनिकेटिव अप्रोच जो है to E L T emphasizes on, यहाँ पर grammatical competence, thinking competence, writing competence के ऊपर फोकस नहीं है, बल्कि ये कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस के ऊपर एम्फेसिस करता है ई एल टी यानी एलिमेंट्री लर्निंग टीचिंग, है ना। तो यहाँ पर ई एल टी का जो काम है वो कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस को बढ़ाना है, बच्चों को कम्युनिकेट करना है बच्चों के साथ में हमने, उनको ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस के लिए बहुत टाइम है, थिंकिंग कॉम्पिटेंस उनका आगे आगे डेवलप धीरे धीरे होता जाएगा जब लैंग्वेज के ऊपर वो गो थ्रू होंगे, राइटिंग कॉम्पिटेंस भी उनका आगे इंप्रूव होता जाता है बच्चों का, लेकिन यहाँ पर मेन फोकस है कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस के ऊपर। Which is not, which of the following is not true, there is no single full proof method of teaching. ऐसे कौन सी, अ, इनमें से जो चीज़ें हैं वो सत्य हैं नहीं है। No method is in intrinsically good और बैड, कोई भी मेथड जो है वो गुड और बैड नहीं है, कोई फुल प्रूफ मेथड टीचिंग का नहीं है। All methods can be adopted, सारे मेथड अडॉप्ट किए जा सकते हैं, नहीं। टीचर्स आर थियोरेटिकल पीपल, तो यहाँ पर ये इसका आंसर आ जाएगा कि हमें यहाँ पर बताना है which of the following is not true. Teachers are theoretical type people, teachers जो है वो थियोरेटिकल पीपल होते हैं, वो प्रैक्टिकल नहीं करना पसंद करते हैं या किसी चीज़ों को अडॉप्ट नहीं करना चाहते हैं, ऐसा नहीं है, तो ये यहाँ पर गलत हो जाता है। An open ended question allows for opinion is it has as it has more than one correct answer, only one correct answer, no not more than one correct answer, two correct answer. यहाँ पर ओपन एंडेड क्वेश्चंस की बात हो रही है। देखिए एन ओपन एंडेड क्वेश्चन क्या होता है वो देखिए, इसमें होता है more than one correct answer. ठीक है, यहाँ पर ओपन एंडेड क्वेश्चन में more than one correct answer होता है। A closed question has, a close question का मतलब होता है थ्री करेक्ट आंसर। ठीक है, यहाँ पर आपके पास थ्री करेक्ट आंसर होते हैं। फिर है basically language is a form of activity and one learns a language through.
Rote memorization, activity, mimicry, methods. तो यहाँ पर activity, basically language is a form of activity and one learns a language through, यहाँ पर एक्टिविटी के थ्रू बच्चा ज़्यादा सीखता है। आगे देखिए, the objective of teaching poetry is to enable the pupils to, यहाँ पे, अ, टीचिंग पोइट्री, पोइट्री को टीच करवाने का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो पीपल के लिए क्या इनेबल करना है, enhance their vocabulary, promote their thinking power, make them aware of grammar. Poetry को टीच करवाने पे उनको क्या ऑब्जेक्टिव बच्चों के सामने रखना चाहिए, develop the taste of aesthetic sensibility. देखिए जब पोइट्री करवाई जाती है, गद्य शिक्षण जो करवाया जाता है, पोइट्री जो पढ़ाई जानी है, उसका वोकेबलरी से कोई लेना देना नहीं होता। थिंकिंग पावर बच्चों की अपने आप धीरे धीरे डेवलप होती जा-, जाती है। ग्रामर का तो इसमें कोई लिंक ही नहीं है, है ना, पोइट्री में। Develop the taste of aesthetic sensibility, यहाँ पर पोइट्री को, अ, पोइट्री की समझ को बढ़ावा देना है, यानी कि जो एस्थेटिक सेंसिबिलिटी है, कलात्मक जो भावनाएँ हैं, संवेदनाएँ हैं, उसके प्रति उनके टेस्ट को, उनकी रुचि को जागृत करना होता है। In communicative language teaching which one of the following is correct. Communicative language teaching के लिए क्या चीज़ें सही होती हैं, आगे देखते हैं, इसके ऑप्शन को देखते हैं एक मिनट। तो अब देखिए कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस में क्या चीज़ है, grammatical accuracy, rules of grammar, fluency in expression, mastery of the content. तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा फ्लुएंसी इन एक्सप्रेशन। फिर है according to H D Widdowson the best way of imparting grammatical competence is, grammatical competence को इम्पार्ट करने का बेस्ट वे क्या बताया है एच जी विडोसन ने। इन्होंने क्या है कि through, through the rote method नहीं, तो ये रोट मेथड तो इसका बिल्कुल भी नहीं होगा। तो, अ, through graphical, uh, graphic skills, through use and not uses, through the internet. तो यहाँ पर किसके थ्रू बताया जाता है, अ, ग्रामर को इम्पैक्ट करने का, अ, कॉम्पिटेंस को बताने का, यूज एंड नॉट यूज। यहाँ पर लर्नर को करवाया जाए कि क्या चीज़ आपके काम की है और क्या चीज़ आपके काम की नहीं है, कि इसको कैसे यूज़ किया जाता है और कैसे नहीं किया जाता है, उसके अकॉर्डिंग ही ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस को बढ़ावा दिया जा सकता है। फिर है one of the fundamental principle of second language teaching is, uh, जब हमने प्रिंसिपल ऑफ, अ, टीचिंग इंग्लिश पढ़े थे तो उसमें हमारा सबसे पहले अन-, आता है प्रिंसिपल, क्या आता है, principle of selection, principle of gradation. तो यहाँ पर आप ऑप्शन में सबसे पहले जो आपको दिखाई दे रहा है वो ग्रेडेशन ही होगा इसका आंसर। ठीक है, the role of English in India is that, English में इंडिया, अ, इंडिया में इंग्लिश का जो रोल है वो सेकंड लैंग्वेज के तौर पर ही की-, किया जाता है। इसको हमने हमारी कभी भी फर्स्ट लैंग्वेज के तौर पर यूज़ नहीं किया है, हम इसे एक फॉरेन लैंग्वेज के थ्रू भी नहीं पढ़ाते हैं।
इसे सिर्फ एक मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन भी नहीं माना है, नहीं, इसको यहाँ पर इंडिया में एज अ सेकेंड लैंग्वेज ही अडॉप्ट किया गया है। फिर है communicative competence combines. Communicative competence जो है वो क्या कंबाइन करता है? Linguistic competence and ability to use the language appropriately. तो यहाँ पर यहाँ जो, अ, कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस है वो क्या चीज़ लेकर आता है? लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस को लेकर आता है, किसकी एबिलिटी के साथ में यूज़ करने के, लैंग्वेज को अप्रोप्रिएटली यूज़ करने के। फिर है बेसिक लैंग्वेज स्किल्स आर, ये तो बार बार बताया जाता है बेसिक लैंग्वेज स्किल्स कौन से हैं, listening, speaking, reading and writing. हमें इसका सीक्वेंस ध्यान में रखना चाहिए। In the direct method of language teaching, direct method में लैंग्वेज को कैसे टीच करवाया जाता है, बार बार बताया जाता है कि इसमें नेटिव लैंग्वेज का कोई यूज़ नहीं है, कोई इसमें ग्रामर के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं दिया जा रहा है, ज़्यादा फोकस नहीं है। यहाँ पर किसी भी, अ, जो भी टारगेट लैंग्वेज है, जो भी लैंग्वेज को पढ़ाना है वो उसे उसी लैंग्वेज में ही पढ़ाना है, इन द सेम लैंग्वेज। तो यहाँ पर teaching is done only in the language to be taught. तो आप ये मत देखिए कि रीडिंग और राइटिंग को पहले पढ़ाया जाता है, लिसनिंग स्पीकिंग को बाद में पढ़ाया जाता है। New points are taught in the writing, in the written language, new points को रिटन लैंग्वेज में बताया जाता है। Teacher translate direct from, uh, the first language to the foreign second language की ब-, जो टीचर है वो डायरेक्ट कैसे पढ़ाता है, पहले अपनी लैंग्वेज को यूज़ करता है फिर उसको ने-, दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। नहीं, यहाँ पर टीचिंग को बिल्कुल उसी लैंग्वेज में पढ़ाना है जिसमें, जिसको हमने चूज़ किया है। Communicative language teaching focus on, communicative language, uh, teaching जो है वो किसके ऊपर फोकस करती है? यहाँ पर ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को फॉलो अप किया जाता है, appropriate use of grammatical structure. Communicative language teaching, आप इनके कीवर्ड्स को ध्यान में रखिए, आपको इजी हो जाएगा इन चीज़ों को पढ़ना। Structure and form more than on meaning, meaning से ज़्यादा स्ट्रक्चर और फॉर्म पे ध्यान दिया जाता है। Successful, uh, communicating through translation, translation के थ्रू है। Communicating only through the oral language, केवल मौखिक तौर पर नहीं, यहाँ पर appropriate use of grammatical structures को फॉलो अप किया जाता है। फिर देखिए communicative skill is, communicative, uh, communicative skill क्या होते हैं? इंडिविजुअल होते हैं, जनरल होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं। तो ये होते हैं हमारे स्पेसिफिक होते हैं। कम्युनिकेशन स्किल जो है वो स्पेसिफिक होती है। The best sequence for learning English language is, फिर वही क्वेश्चन है, है ना, कि यहाँ पर, अ, लर्निंग इंग्लिश लैंग्वेज को जो मेन उसके जो स्किल्स है वो किस फॉर्म में सीखना चाहिए, listening, speaking, reading and writing. तो ये वही क्वेश्चन जो है वो रिपीट मान सकते हो आप। In inductive method we proceed from, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, मैक्सिमम ऑफ टीचिंग आ गए हैं अब इसमें। ये पूछा जा रहा है इंडक्टिव मेथड में हम कहाँ से कहाँ पर चलते हैं, यानी इंडक्टिव यानी आगमनात्मक जो, अ, मेथड है, आगम, आगमनात्मक विधि जो होती है उसमें हम सिंपल टू कॉम्प्लेक्स में जाते हैं, ठीक है। फिर है which one of the following method is the oldest method of teaching English. English teaching का सबसे ओल्डेस्ट मेथड हम बार बार इसके बारे में पढ़ते रहे हैं, क्या है ये? Which of the following is oldest method of teaching English? Doctor West method, substitutional table method, है ना, बाइलिंगुअल मेथड या ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड। ठीक है, वैसे देखा जाए तो यहाँ पर इसका जो आंसर है वो बाइलिंगुअल मेथड तो नहीं होना चाहिए जो कर दिया गया है, ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड है, ओल्डेस्ट मेथड इसको लिया गया है। ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड कहो या ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड कहो, ये एक ही चीज़ है। यहाँ पर इसका आंसर डी होना चाहिए, लेकिन आरपीएससी बाइलिंगुअल मेथड के थ्रू गई है तो हमें भी उसका ही मानना चाहिए। ठीक है, अदरवाइज ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड ही ओल्डेस्ट मेथड है। ठीक है, the role of English in India is that, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं इस क्वेश्चन को कि इंग्लिश का जो रोल है इंडिया में वो कौन सी लैंग्वेज के तौर पर है, फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, ये मदर टंग के तौर पर पढ़ाया जाता है नहीं है, इसे फॉरेन लैंग्वेज के तौर पर लिया गया है नहीं, इसे as a second language adopt किया गया है। फिर है pick out the pair which falls under the category of expressive और प्रोडक्टिव स्किल। प्रोडक्टिव स्किल या एक्सप्रेसिव स्किल कौन से होते हैं इसको देख लेते हैं, इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए आरटेट लेवल 2 2012 में क्वेश्चन पूछा गया है। प्रोडक्टिव स्किल, अ, या लैंग एक्सप्रेसिव स्किल कौन से होते हैं? ये होते हैं speaking and writing. Express, express करना है। कोई भी लर्नर जो है जब किसी लैंग्वेज को ऑक्यूपाइड करता है, उसके ऊपर कमांड गेन करता है, तो वो स्पीकिंग के थ्रू उसकी एक्सप्रेशन को झलकते हैं या उसके राइटिंग मैनर से उसके बारे में पता चलता है कि उसको कितनी कमांड उसके ऊपर हुई है। अब देखिए इन द बाइलिंगुअल मेथड, ये आरटेट लेवल 2 में 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। अब आप अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन देखे वो तो लगभग सेकंड ग्रेड से ही थे, है ना। अब आप जैसे जैसे आगे क्वेश्चंस देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि ये क्वेश्चंस किस तरह से पूछे गए हैं। अब देखिए बाइलिंगुअल मेथड क्या है। In the bilingual method students are given complete freedom to use the mother tongue, कि स्टूडेंट्स को कंप्लीट फ्रीडम दी जाती है, अ, मदर टंग को यूज करने की। The mother tongue is used by the teacher to explain the meaning of new words, phrases etcetera. Mother tongue को टीचर्स के द्वारा न्यू वर्ड्स, फ्रेजेस को बताने के लिए यूज किया जाता है। The teacher teach the entire lesson in the students mother tongue. क्या टीचर, अ, एंटायर लेसन को, कंप्लीट लेसन को स्टूडेंट की मदर टंग में, अ, बताता है, पढ़ाता है, या फिर the teacher encourage students to use the mother tongue all the time, या फिर टीचर एनकरेज करता है स्टूडेंट्स को mother tongue all the time use करने के लिए। तो ऐसा नहीं है। बाइलिंगुअल मेथड में मदर टंग को यूज किया जाता है टीचर के द्वारा explain the meaning of new words and phrases at initial stages. ठीक है, जब हमने मेथड्स ऑफ टीचिंग पढ़े थे तो उसमें हमने क्लियर बताया था मदर टंग को यूज किया जाता है टीचर के द्वारा मीनिंग्स बताने के लिए, नए वर्ड्स बताने के लिए, फ्रेजेस बताने के लिए इनिशियल स्टेजेस पर।
In the situational approach a teacher tries to, देखिए ये भी आरटेट लेवल 2 2012 का क्वेश्चन है। इसमें सिचुएशनल अप्रोच के बारे में पूछा गया है कि एक टीचर क्या करता है, क्या करता है। Follow a syllabus with a list of situations, syllabus को फॉलो करता है सिचुएशन की लिस्ट के साथ में, adjust teaching to the situation in the classroom, teaching, uh, situation जो क्लासरूम में होती है उसके साथ एडजस्ट करके पढ़ाता है। Create a life like situation in the classroom for teaching a language item, या फिर टीचर एक लाइफ लाइक सिचुएशन को क्रिएट करता है अपने क्लासरूम में लैंग्वेज आइटम को पढ़ाने के लिए, या show how the situation in the classroom is different from real life situation, या वो ये, अ, पढ़ाने की कोशिश, समझाने की कोशिश करता है कि एक क्लासरूम टीचिंग की कंडीशंस उसकी आउटर जो रियल लाइफ सिचुएशन है उससे कितनी अलग होती हैं। तो ये क्या करता है, ये क्रिएट करते हैं रियल लाइफ लाइक सिचुएशंस को क्लासरूम में, ठीक है। फिर आगे देखिए, which of the following pairs are usually described of receptive skill. अभी हमने पढ़ा था प्रोडक्टिव स्किल के बारे में, ठीक है, जिसमें प्रोडक्टिव स्किल में क्या आता है, स्पीकिंग एंड, uh, राइटिंग आता है। तो अब हमारे रिसेप्टिव स्किल्स कौन से हो जाएँगे, देखिए इसके, listening and speaking, reading and writing, या इसके होंगे, एक मिनट, लिसनिंग एंड रीडिंग और स्पीकिंग एंड राइटिंग। तो इसके कौन से हो जाएँगे, लिसनिंग एंड रीडिंग। इसके जो होंगे, अ, रिसेप्टिव जो हमारे प्रोडक्ट, अ, एक्सप्रेशन होंगे वो कौन से होंगे, listening and reading, receptive products, है ना। फिर है the use of teaching learning material makes the activity of learning. Teaching learning material का, टी एल एम का जो यूज है वो लर्निंग को क्या करता है, लर्निंग की एक्टिविटी को क्या कर देता है, वो हम देखने वाले हैं इसमें। अननेसेसरीली डिफिकल्ट करता है, नहीं। डल एंड चैलेंजिंग कर देता है, नहीं। अननेसेसरीली स्लो करता है, इजी एंड इंटरेस्टिंग। सिंपल सी बात है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल जो टी एल एम जो हम क्लास में जब भी यूज़ करेंगे तो इवन स्टूडेंट का जो इंटरेस्ट है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है वो ईजी एंड इंटरेस्टिंग हो जाती है, ठीक है। Language learning is like learning. Language learn को, लैंग्वेज लर्निंग क्या है, किस तरह से सीखना है, एक, एक किल लाइक साइकिलिंग, ए स्किल, यहाँ पे किल नहीं है, स्किल आएगा यहाँ पे, a skill like cycling, a subject like physics, a collection of facts as history, abstract concept as in philosophy. तो इसका आंसर क्या होगा कि लैंग्वेज लर्न करना क्या कैसा है। लैंग्वेज लर्न करना एक फिजिक्स के, फिजिक्स के सब्जेक्ट की तरह है, हिस्ट्री के फैक्ट्स को इकट्ठा करना है, या फिलोसफी के कॉन्स-, जो एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स हैं उनको समझना है, या साइकिलिंग की तरह एक स्किल है। तो यहाँ इसका आंसर आएगा a skill like cycling. Language को लर्न करना एक साइकिलिंग के स्किल को गेन करना है, ठीक है। फिर है evaluation in education is.
एजुकेशन में इवैल्यूएशन क्या रोल प्ले करता है, ठीक है, तो यहाँ पर इसको आप देख सकते हैं, continuous but not cumulative, cumulative but not continuous, यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक्स है थोड़ी थोड़ी, neither continuous nor cumulative, both continuous and cumulative, यहाँ पे क्यूमुलेटिव नहीं है, कम्युलेटिव ही है, ठीक है। यहाँ पर इवैल्यूएशन जो है वो कॉन्टिन्यूस भी होता है और कम्युलेटिव भी होता है, ठीक है, सतत और निरंतर। फिर है one of the requirements of good learning language proficiency test is that, language proficiency test, sorry language proficiency test की जो रिक्वायरमेंट्स है उनमें से क्या इंपॉर्टेंट है? कॉम्प्लेक्स होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए, इंजॉयबल होना चाहिए, एम्बिगुअस होना चाहिए। जी नहीं, ये रिलायबल होना चाहिए, है ना। फिर है an attainment test aims to measure. Attainment test जो है होता है वो उसमें क्या-क्या, अ, मेजर किया जाता है? How much a learner has learned of what he has been taught, बच्चे को जो पढ़ाया गया उसने उसको कितना सीखा है। How much a learner needs to learn pass an examination, बच्चे को, अ, अटेनमेंट टेस्ट में ये मेजर किया जाता है कि बच्चे ने, अ, जितना सीखा है एग्जामिनेशन में वो उससे पास हो सकता है कि नहीं, इतने पास मार्क्स आ जाएँगे नहीं। The speaking ability of learner, learner की एबिलिटी, अ, को चेक किया जाता है, स्पीकिंग एबिलिटी को। The teaching ability of a teacher, teacher की एबिलिटी को दिखा, देखा जाता है अटेनमेंट टेस्ट में। तो यहाँ पर आएगा how much a learner has learned of what he has been taught. तो यहाँ पर अटेनमेंट टेस्ट का मतलब ये होता है बच्चे को जो भी पढ़ाया गया उसने उसमें कितना कुछ सीखा है, अटेनमेंट टेस्ट का मेन आंसर यही होगा। फिर है an important assumption of communicative language teaching is that language learning is learning to. यहाँ पर ये पूछा गया है कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग जो है वो लैंग्वेज लर्निंग, अ, क्या है, वो speak accurately, write accurately, communicative effectively, master of the grammar of target language. Communicative language teaching का जो मेन मुद्दा है या जो मेन इंपॉर्टेंस अजम्पशन है, उसकी जो मान्यता है वो क्या है कि लैंग्वेज लर्न करना क्या है कि हम अच्छे से बोल सकें, सही सही बोल सकें, सही सही लिख सकें या किसी टारगेट लैंग्वेज की ग्रामर को सीख सकें। नहीं, इनका होता है कम्युनिकेटिव इफेक्टिवली कि जब भी हम किसी से कम्युनिकेट करें वो इफेक्टिव मैनर में हो, बहुत अच्छे से हम उस कम्युनिकेशन को कर सकें। The four basic skill, uh, language skills are listening, speaking, reading and writing. ये बार बार ये क्वेश्चन जो है वो रिपीट हो रहा है। देखिए Reading, writing, listening and speaking. देखिए यहाँ पर इन्होंने उसको थोड़ा घुमा दिया है, अंडरस्टैंडिंग एंड एक्सप्रेसिंग दे दिया है, स्पीकिंग एंड कम्युनिकेटिंग वो दे दिया है, स्पीकिंग एंड कम्युनिकेटिंग ऐसे दिया है, listening, reading, speaking and communicating. तो स्पीकिंग और कम्युनिकेटिंग सेम मैनर में ही आ जाता है। तो यहाँ पर हमने ध्यान देना है listen, reading, writing, listening and speaking. हमें उनको चारों वर्ड्स को एज it is ही याद रखना है, इसको और कोई सीक्वेंस यहाँ पर इन्होंने अलग-अलग कर दिया है, लेकिन उन चारों वर्ड्स को सेम याद रखना ज़रूरी है। Evaluation in a teaching program, ये क्वेश्चन भी, अ, आया हुआ है पहले। Takes place only at the end of year, ठीक है, या takes place only at the end of a, uh, lesson, it is continuous process and goes on during lessons also, is not an integral part of teaching. Evaluation जो है ये इसका एक, अ, इंटीग्रल पार्ट तो, अ, देखिए नहीं है, यहाँ पर डी नहीं है इसका, अ, इंटीग्रल पार्ट टीचिंग का नहीं है। इवैल्यूएशन किया जाता है एंड ऑफ द ईयर, यहाँ पे एव-, एवरी लेसन के एंड अपने नहीं है। Continuous process and go-, uh, goes on during lessons also, lesson के थ्रू भी नहीं किया जाता है, खाली एक एक लेसन पर नहीं है। At the end of year पूरा जो एक इवैल्यूएशन है, बच्चे ने क्या सीखा क्या नहीं, उसने किस किस सब्जेक्ट पर कैसे कैसे पढ़ा, क्या क्या उसकी को करू-, को करिकुलर एक्टिविटीज़ में उसका रोल रहा है ना, वो सारी चीज़ों को इसमें लिया जाता है। आगे देखिए।